दोस्तों, ये Alfred lord Tennyson की Lady of Shalott का पार्ट टू है, जिसका पार्ट फ़र्स्ट मैं पहले अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर लिंक आ रही है, इस पर क्लिक करके देख लीजिए। तो दोस्तों, पार्ट टू शुरू होता है इस पोएम के पार्ट थ्री से। तो हम लोग देखते हैं पार्ट थ्री में क्या है। तो शुरू करते हैं। तो अब इस पोएम में एक टर्न आता है। कैसा turn? A bow shot from her bower eaves, he rode between the barley sheaves. इन दो लाइनों का मतलब यह है दोस्तों कि कहीं बहुत दूर तक ये लेडी अपने कमरे से देखती है। वो बार्ले के खेतों में से आ रहा था, जौ के खेतों में से आ रहा था। कौन आ रहा था आगे पता चलेगा। The sun came dazzling through the leaves, सूरज चमक रहा था पत्तियों के बीच में से। डेजलिंग का मतलब होता है चमकना, थ्रू the leaves, पत्तियों के बीच में से। And flamed upon the brazen greaves, मतलब उसका कवच, मेटल का कवच शाइन कर रहा था। ऑफ बोल्ड सर लैंसलॉट, तो इस आदमी का नाम है sir Lancelot. A red cross knight of ever kneeled to a lady in his shield. और सर लैंसलॉट की शील्ड पर एक पिक्चर बनी हुई है जिसमें रेड क्रॉस नाइट अपनी लेडी के सामने घुटने टेक करके, घुटने टेक करके खड़ा हुआ है। दोस्तों, टेनिसन ने ये रेड क्रॉस नाइट का कैरेक्टर फेयरी क्वीन से उठाया। एडमंड स्पेंसर की पोएम है फेयरी क्वीन, उसमें ये कैरेक्टर है रेड क्रॉस नाइट का। That sparkled on the yellow field beside remote Shalott, और वो इस येलो फील्ड में चमकती है beside remote Shalott. The jammy bridle glittered free. दोस्तों, यहाँ पे ब्राइडल का मतलब है लगाम, जो घोड़े को पकड़ने के लिए लगाम होती है, उस लगाम पर हीरे लगे हुए हैं, पत्थर लगे हुए हैं, कीमती पत्थर जो कि ग्लिटर कर रहे हैं, चमक रहे हैं। Like to some branch of star we see hung in the golden sky, मतलब ऐसे लग रहा है जैसे गोल्डन गैलेक्सी में किसी ब्रांच पर स्टार्स लटक रहे हैं। The bridle bells rung merrily, और उस ब्राइडल पर, उस लगाम पर बेल्स भी लगी हुई है जो बज रही है जैसे ही वो कैमलॉट में आया। As he rode down to Camelot and from his blazoned baldric slung a mighty silver wagle hung, मतलब उन्होंने, सर लैंसलॉट ने एक बाल्ड्रिक लटका रखा है। बाल्ड्रिक दोस्तों एक बेल्ट टाइप की होती है जो किसी सामान को कैरी करने के लिए लेके जाते हैं, तो जिसमें एक माइटी सिल्वर कलर का विगुल लटक रहा है। इस वर्ड का मतलब यहाँ पे विगुल होता है दोस्तों। And as he rode his armour rung beside remote Shalott, मतलब उन्होंने जो ये सारा सामान लाद रखा है, आर्मर भी इनको पहना हुआ है, इनके पास विगुल भी है, तो ये सारा सामान आवाज कर रहा है जब वो आ रहे थे। All in the blue unclouded weather, thick jewelled stone the saddle leather. तो इन दो लाइनों का मतलब यह है कि उनके घोड़े का जो सैडल था वो लेदर का बना हुआ था और वो ब्लू अनक्लाउडेड वेदर मतलब चमकदार साफ आसमान में मोटे थिक ज्वेलरी स्टोन लगे हुए थे उस सैडल में। और आगे बोलते हैं the helmet and the helmet feather burned like one burning flame together as he rode down to Camelot. ये हेलमेट के बारे में बता रहे हैं कि उनका हेलमेट जो है सर लैंसलॉट का, वो हेलमेट एक तरह से जल रहा था उस सूरज की रोशनी से जब वो कैमलॉट में आए।
As often through the purple night below the starry cluster bright some bearded meteor trailing light moves over still Shalott. मतलब वो जो हेलमेट लैंसलॉट ने पहन रखा था, सर लैंसलॉट ने, वो फीदर्ड था और उस हेलमेट को यहाँ टेनिसन ने एक शूटिंग स्टार से कंपेयर कर दिया जो रात में अपनी लाइट देता है। His broad clear brow in sunlight glowed, मतलब सर लैंसलॉट का सर, माथा जो कि ब्रॉड है, वो सनलाइट में ग्लो करता है, चमकता है। On burnished hooves his war horse trode, मतलब उनके घोड़े के हूव्स भी पॉलिश्ड हैं और ब्राइट हैं। From underneath his helmet flowed his coal black curls as on he rode, as he rode down to Camelot. इन तीन लाइनों का मतलब यह है दोस्तों, जब अपने घोड़े पे बैठ करके कैमलॉट की तरफ आ रहे थे तो उनके हेलमेट के नीचे से उनके कोयले की तरह काले करली बाल, करली का मतलब घूमे हुए बाल, मतलब घुंघरालू बाल, उनके हेलमेट के नीचे से निकल रहे थे और वो लहरा रहे थे। From the bank from the river he flashed into the crystal mirror. ये बैंक से रिवर से होते हुए आ रहे हैं और ये क्रिस्टल मिरर में इस लेडी को दिख रहे हैं। Lady of Shalott को ये क्रिस्टल मिरर में दिख रहे हैं, इनकी परछाई दिख रही है, फ्लैश हो रही है। और ये सर लैंसलॉट आते आते ये कोई टीरा लीरा सॉन्ग गाते हुए आ रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये सॉन्ग का नाम जो है ये the winter's tell है, शेक्सपियर का प्ले, उससे लिया गया है। She left the web, she left the loom, she made three paces through the room. तो Lady of Shalott ने जब कांच में सर लैंसलॉट को देखा तो अपना कपड़ा छोड़ दिया, अपना कपड़ा बनाने वाला लूम छोड़ दिया और तीन चक्कर लगाए अपने रूम के। She saw the water lily bloom. फिर Lady of Shalott ने वाटर लिली को देखा। She saw the helmet and the plume, और उस नाइट का हेलमेट और प्लूम देखा। She look down to Camelot, उसने कैमलॉट को भी देख लिया जो उसे नहीं करना था, मतलब रियल वर्ल्ड को देख लिया जो उसे नहीं करना था। इसके बाद क्या हुआ? Out flew the web and floated wide. उसके ऐसा करने से वो वेब, वो कपड़ा जो था, वो कपड़ा उड़ करके बाहर साइड में चला गया। And mirror cracked from side to side, और जिस कांच में वो ये सब देख रही थी वो क्रैक होने लगा, साइड बाय साइड से वो कांच क्रैक होने लगा, टूटने लगा था। The curse is come upon me cried the Lady of Shalott. वो Lady of Shalott चिल्लाई कि मेरे ऊपर जो सांप है वो अब मुझे नहीं छोड़ेगा। उसे महसूस हो गया था कि अब वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम में आने वाली है। इसी के साथ दोस्तों Part-3 खत्म। अब पार्ट फोर्थ की शुरुआत होती है जो कि बहुत बड़ा है। अब पार्ट फोर्थ में क्या होता है दोस्तों, Lady of Shalott ने ये गलती कर दी, उन्होंने बाहर का सीन देख लिया जो उनको नहीं देखना था। तो अब नेचर में कुछ एक्टिविटीज़ होने लगी, जैसे तूफानी हवाएं चलने लगी, पीले जंगल फेड होने लगे। In the stormy east wind straining, The pale yellow woods were waning, the broad stream in his banks complaining. River और उसके बैंक्स कंप्लेन कर रहे थे। ब्रॉड स्ट्रीम का मतलब river. Heavily and low sky raining over toward Camelot, और बहुत ही भारी बरसात हो रही थी, बारिश हो रही थी कैमलॉट की तरफ, कैमलॉट के ऊपर। तो दोस्तों इन सब नेचुरल एक्टिविटीज़ को देखते हुए हम लोग कह सकते हैं, we can say that the outside world is also reflecting ladies sad situation. Down she came and found a boat, मतलब फिर वो जान बचाने के लिए अपने किले से नीचे आई और नीचे आते ही उसको एक बोट मिली। Beneath the willow left afloat, एक विलो ट्री के नीचे। And round about the prow she wrote the Lady of Shalott. इस लाइन का मतलब है दोस्तों उसने उस नाव पर अपना नाम लिख दिया द लेडी ऑफ शैलॉट। अब ऐसा उसने क्यों किया ये तो आगे समझ में आएगा। आगे बोलते हैं and down the river dim expanse like some bold seer in the trance seeing all his own mischance. दोस्तों इन तीन लाइनों का मतलब यह है, Alfred lord Tennyson यहाँ पे उस लेडी को सीयर बता रहे हैं। सीयर का मतलब जो फ्यूचर देखता है, भविष्य देखने वाला, जिसने अपने बैड लक को देख लिया हो, फ्यूचर में मेरे साथ बुरा होने वाला है, फ्यूचर में मेरे साथ बुरा होने वाला है। मिसचैंस का मतलब होता है बुरा होने वाला है। With a glassy countenance did she look to Camelot. दोस्तों विद अ ग्लासी काउंटेनेंस का मतलब है उसके चेहरे पर अभी भी चमक सी है, एक ग्लासी काउंटेनेंस, काउंटेनेंस का मतलब होता है चेहरा और ग्लासी मतलब चमक सी है। Did she look to Camelot, उसने कैमलॉट की तरफ देखा। And at the closing of the day, मतलब and at the end of the day, दिन के ख़त्म होते होते she loose the chain, उसने अपनी चेन्स को खोल दिया। एंड डाउन she ले, और वो उस नाव में लेट गई जिस नाव में वो थी। And broad stream bore her far away. इस लाइन का मतलब है दोस्तों कि वो ब्रॉड स्ट्रीम यानी कि वो नदी ही bore her far away, Lady of Shalott को बहाकर, उसकी नाव को बहाकर दूर ले जा रही थी। दोस्तों आगे बोलते हैं laying robed in snowy white, कि उसने लेडी ऑफ शैलॉट ने रोब पहन रखा था स्नोई वाइट कलर का, स्नो की तरह white, that loosely flew to left and right, और वो रोब बड़ा लूज था, ढीला ढाला सा, हवा चलने की वजह से वो लेफ्ट राइट उड़ रहा था। The leaves upon her falling light through the noises of the night, पेड़ों के पत्ते उस पर आकर गिर रहे थे बहुत ही हल्के हल्के, और रात का टाइम था। She floated down to Camelot, और वो तैरती हुई जा रही थी down to Camelot. And as the boat had wound along the willowy hills and fields among. इन दो लाइनों का मतलब यह है दोस्तों, उसकी नाव बहती हुई जा रही थी हिल्स और फील्ड्स के बीच में से। इसके बाद बोलते हैं they heard her singing last song the Lady of Shalott. They कौन है यहाँ पर? कैमलॉट के लोग। उन्होंने लेडी ऑफ शैलॉट का लास्ट गाना सुना, लास्ट सॉन्ग सुना, वो जो गा रही थी कैमलॉट की तरफ आते आते नाव में। ये सॉन्ग थोड़ा सा धार्मिक था, थोड़ा सा मॉर्नफुल था, थोड़ा होली था, थोड़ा लाउडी था, थोड़ा लवली था।
और वो ये सॉन्ग तब तक गा रही थी till her blood was frozen slowly, उसका खून जो है वो धीरे धीरे जम रहा था, तब तक वो सॉन्ग गा रही थी ये। And her eyes were darken wholly, और उसकी आँखें भी धीरे धीरे डार्क हो रही थी। टर्न टू टुवर्ड कैमलॉट, ये सब जो उसके ऊपर श्राप था, जो उसके ऊपर कर्स था, उसका असर था। From air she reached upon the tide, the first house by the water side. मतलब यहाँ पे इन दोनों लाइनों का मतलब यह है कि लेकिन इससे पहले कि वो बहती बहती कैमलॉट के किसी एक पहले घर की तरफ पहुँचती जो पानी के किनारे पर था, singing in her song she died, the Lady of Shalott. तो गाना गाते गाते ही वो मर गई, द लेडी ऑफ शैलॉट। वो पहले घर तक पहुंचती, कैमलॉट के पहले घर तक पहुंचती तैरती तैरती, उससे पहले ही वो गाना गाते गाते मर गई। Under tower and balcony by garden wall and gallery. इन दो लाइनों का मतलब यह है कि उसकी नाव अब कैमलॉट सिटी में एंटर कर गई थी, जहां टावर और बालकनी, गार्डन की वॉल्स और गैलरी के बीच में उसकी नाव पहुंच गई थी। A gleaming shape she floated by, तो वो ग्लीमिंग शेप में थी, dead pale between the houses high, वो पेल पड़ गई थी, पीली पड़ गई थी मरने के बाद में। The houses high silent into Camelot, और वो घरों के बीच में आ गई थी उसकी नाव और एकदम साइलेंट थी, मतलब अब वो गाना नहीं गा रही थी क्योंकि वो मर चुकी थी। Out upon the wharf they came, तो उस वॉफ, वॉफ यानी कि घाट पर लोग आए, दे मतलब कैमलॉट के लोग, लोगों के लिए कहा है, दे केम, लोग आए वहाँ पर घाट पर। Knights and burgher lords and dame, मतलब ये सारे के सारे नाइट्स, बर्गर, लॉर्ड, डेम, ये सारे के सारे पैसे वाले लोग थे। And round the prow they read her name, the Lady of Shalott, और उस नाव पर उन लोगों ने उस लेडी का नाम देखा, द लेडी ऑफ शैलॉट लिखा हुआ था, इसलिए उस लेडी ने अपना नाम उस नाव पर लिखा था। अब इसके बाद ये इस पोएम का लास्ट स्टेंजा है दोस्तों, इसको गौर से सुनना। Who is this and what is here, and in the lightened place near, dead in the sound of royal cheer. इसके बाद इस लेडी को देखने के बाद में लोग आपस में ही सवाल करने लगे, what is this, what is here, क्योंकि ये उनके लिए एक डिस्टर्बिंग साइट थी। ये लेडी को देखने जो नाइट्स आए थे वो लोग इस साइट को, इस नज़ारे को देख करके डर गए। And they cross themselves for fear all the knights of Camelot. उन लोगों ने खुद को, खुद के बचाव के लिए डर के मारे क्रॉस के साइन बना लिए प्रोटेक्शन के लिए, खुद के प्रोटेक्शन के लिए। But Lancelot mused the little space, लेकिन इन सब के बीच लैंसलॉट ने उस लेडी को ध्यान से देखा, सर लैंसलॉट ने उस लेडी को ध्यान से देखा, एंड ही सेड, और उन्होंने कहा कि she has a lovely face, कि इस लेडी का फेस कितना लवली है। God in his mercy lend her grace, God इसको शांति दे, इस पर हमेशा अपनी दया बना करके रखे, द लेडी ऑफ शैलॉट। ऐसा सर लैंसलॉट ने इसलिए कहा क्योंकि वो मर चुकी थी अनफॉर्चुनेटली। तो दोस्तों इसी के साथ ये पोएम खत्म होती है। आज की वीडियो में बस इतना ही।